नमस्कार दोस्तों, इस नए video में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग इस video में समझेंगे कि 3pin plug में एक पिन बड़ा और मोटा क्यों होता है जबकि दो पिन लगभग दोनों समान होते हैं। इस video में हम इसी को समझेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि देखिए ये हो गया आपका मेन पिन, इसी को बोलते हैं live pin या बोलते हैं मेन पिन, और ये आपका हो गया neutral pin. और ये जो आपका देख रहे हैं थोड़ा बड़ा दिख रहा है और मोटा दिख रहा है, इसी को बोलते हैं earthing pin. आप अपने घर में ज़रूर गौर किए होंगे कि जो भी आपका हैवी इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट होगा, जैसे इलेक्ट्रिक आयरन होगा, इंडक्शन कुकपॉट होगा या फ्रिज होगा या मोटा जो बड़ा हैवी लोड का होगा, उसके लिए ये चीज़ आपका earthing pin उसमें 3pin plug में आप देख सकते हैं। जैसे आप इसको प्लग इन करेंगे तो ये सबसे पहले मोटा प्लग इन हो जाएगा और चूँकि बड़ा होता है तो सबसे पहले प्लग इन हो जाता है। अब यहाँ पे समझना है कि इस earthing pin का क्या काम है, इसका वर्क क्या है, ये एक्चुअली क्यों दिया गया है, इसको मोटा क्यों बनाया गया है, उसके साथ लंबा क्यों बनाया गया है। चलिए हम नेक्स्ट स्लाइड में इसको आपको समझाते हैं। देखिए यहाँ पे हम आपको बताते हैं कि जो earthing pin है वो एक्चुअली क्या करता है। उसका दो काम है, मैन एंड मटेरियल को सेफ रखना। मैन हम यहाँ पे बोलना चाह रहे हैं कि जो इस इक्विपमेंट को हैंडल करता है, इलेक्ट्रिक आयरन है, उसे कौन यूज करता है, कोई आदमी होगा तो वो आदमी को सुरक्षित रहता है। क्या चीज़ सुरक्षित रहता है? बिजली का झटका लगने से सुरक्षित रहता है, जिसको current नहीं लगेगा। दूसरा, चूँकि ये ज़्यादा हैवी का है इसीलिए इसका प्राइस ज़्यादा होगा, इसका रेट ज़्यादा हुआ, इसीलिए हम ये क्या करता है, इस इक्विपमेंट को भी सुरक्षित रखता है। इसका दो काम है, एक तो जो मैन हैंडल करता है इसको, उसको सुरक्षित रहता है, और दूसरा ये इसको खुद के जो बिजली उपकरण है उसको सुरक्षित रखता है। यानी कहने का हुआ ये मैन एंड मटेरियल को सुरक्षित रखता है, दोनों को। चलिए क्यों ऐसा है इसका हम समझते हैं। देखिए सपोज करिए कि कोई इलेक्ट्रिक जो इक्विपमेंट है उसमें क्या हो रहा है कि लाइव वायर और न्यूट्रल वायर हम समझ रहे हैं, अर्थिंग वायर उसके बॉडी से कनेक्ट होता है और बॉडी से कनेक्ट होने के कारण जब हम इसे प्लग इन करते हैं तो ये लंबा प्लग होता है, ये सबसे पहले जाके सॉकेट में प्लग इन होता है और जो भी बॉडी, चूँकि इसका बॉडी से कनेक्टेड है, तो सबसे पहले मटेरियल का जो भी आपका इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट है वो अर्थ हो जाता है। अर्थ होने का मतलब होता है कि सपोज करिए किसी वजह से आपका इक्विपमेंट में भी फॉल्ट है, किसी वजह से उसके बॉडी में current आ रहा है, तो सबसे पहले क्या करेगा, जो भी current होगा उसके बॉडी में उसको अर्थ कर देगा। उसके बाद जब आप उसके इक्विपमेंट को छुएंगे तो आपको बिजली का झटका नहीं लगेगा। तो यहाँ पे समझ गए कि यहाँ पे आदमी आपका सुरक्षित हो गया, जो आदमी इसको हैंडल कर रहा है वो पूरी तरह सुरक्षित हो गया। दूसरा हो गया कि किसी वजह से और भी शॉर्ट होगा उसके, अगर सपोज करिए इक्विपमेंट के अंदर या कोई फॉल्ट होगा तो उसको भी वो क्या किया, अर्थ कर दिया, तो वो भी आपका सुरक्षित रह गया, उसमें किसी तरीके का प्रॉब्लम जो current प्लग इन होगा उसके वजह से नहीं होगा। इसीलिए कहा जाता है कि earthing pin का जो है दो काम महत्वपूर्ण है, एक है कि ये मेन एंड मटेरियल दोनों को सेफ रखता है। तो यहाँ पे आप समझ गए होंगे। चलते हैं हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में और समझते हैं कि earthing pin लंबा क्यों होता है। देखिए यहाँ पे earthing pin लंबा होने से जो हम सॉकेट में कनेक्ट करते हैं वो सबसे पहले क्या करता है, वो इन होता है, और जो भी डिस्चार्ज जो current होगा और जो आप बोल सकते हैं जो भी आपका इक्विपमेंट है उसका जो भी लीकेज current होगा या जो भी फॉल्ट की वजह से current होगा उसको वो सबसे पहले अर्थिंग कर देगा और मैंने मटेरियल को यहाँ पे सेव कर देगा। इस चीज़ को हम पहले भी आपको बताए हैं कि इसका लंबा होने का पर्पस यही रहता है कि वो उसको सुरक्षित करेगा। और जो भी इसका जो है, क्योंकि जब हम इन करते हैं, सपोज करिए प्लग इन करते हैं, तो भी वो क्या होगा, वो प्लग इन हो जाएगा और आपका सारा डिस current जो है, एक्स्ट्रा current है या लीकेज current है उसको डिस्चार्ज कर देगा आपका अर्थ में। उसी तरीके जब हम रिमूव कर रहे होते हैं, जब डिसकनेक्ट कर रहे होते हैं, उस केस में भी आपका इसी तरीके से होता है कि कोई फॉल्ट अगर किसी वजह से रह जाएगा तो वो सबसे पहले, चूँकि जब हम प्लग हटाएंगे निकालेंगे तो सबसे अंतिम में वो अर्थ निकलेगा, यानी किसी तरीके का फॉल्ट मान लीजिए उपयोग करने के दौरान अगर हो गया है तो वो भी आपका सबसे पहले उसको अर्थ किया रहेगा, यानी जब फाइनली रिमूव होगा तब आपका वो पूरी तरीके से मेन और न्यूट्रल जो है डिस्कनेक्ट होगा, उसके बाद आपका अर्थिंग डिस्कनेक्ट, यानी ऐसे केस में आपका सुरक्षित रह जाएगा मेन एंड मटेरियल। तो लंबा पिन होने का दो ही पर्पस है, एक तो मेन और दूसरा मटेरियल को सेफ रखता है। अब हम लोग समझते हैं कि earthing pin मोटा क्यों होता है। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि earthing pin मोटा होने का एक कारण होता ये है कि जब आपका सपोज कीजिए कि जो प्लग इन कर रहे हैं और दूसरा केस है प्लग आउट कर रहे हैं, दोनों केस में आपको ये नहीं पता होता है कि सपोज करिए किसी फॉल्ट की वजह से current कितना हो सकता है।
current कितना हो सकता है। सपोज करिए कि आपका हैवी current, चूँकि कम current होगा आदमी को परेशानी नहीं है, हल्का सा झटका, लेकिन आपका ज़्यादा current होगा, क्योंकि आप जो ये मटेरियल खुद में क्या होता है, ये हैवी लोड का होता है, तो ये ज़्यादा current विड्रॉ करता है। तो ऐसे केस में सपोज करिए फॉल्ट है, अगर ज़्यादा current होगा तो ये मोटा होने से क्या होता है, है उस पिन का रेसिस्टेंस कम होता है। जब इस प्लग जो है वो मोटा है तो इसका रेसिस्टेंस जो है वो कम होता है। कम होने से क्या होता है, current का जो है पाथ है वो लेस रेसिस्टेंस शो करेगा। लेस रेसिस्टेंस जब होगा, रेसिस्टेंस कम होगा तो क्या होगा, current जो है जल्दी आपका अर्थ में चला जाएगा। तो मोटा होने का पर्पस यही है कि जो हैवी current होता है उसको लो रेसिस्टेंट का पाथ होगा, जिसके current, current क्या करेगा वो जल्दी से आपका अर्थ में चला जाएगा। आपका जो भी लीकेज current है वो कम है या ज़्यादा है, तो मोटा होने का कारण यही है कि सपोज करिए और जो लीकेज current है वो ज़्यादा है, आइदर आप डिस्कनेक्ट कर रहे हैं या आप कनेक्ट कर रहे हैं, वैसे केस में क्या होगा, current को जो है लो रेसिस्टेंस पाथ मिलेगा और वो जल्दी से आपका अर्थ में चला जाएगा, इसीलिए ये जो है आपका सुरक्षित रह जाएगा। और एक कारण होता है कि सपोज कीजिए मोटा है तो इसका जो है मेल्टिंग वैल्यू ज़्यादा होगा, ये जल्दी गलेगा नहीं। सपोज कीजिए कि अगर पतला है, हैवी current पास होगा तो हो सकता है कि इसको मेल्ट कर दे, क्योंकि हीट जनरेट होता है। या सपोज करिए हमने प्लग इन करके अपना काम कर रहे हैं और कुछ ऐसा लीकेज current है जो आपका धीरे धीरे पास हो रहा है, अगर आपका सपोज कीजिए पतला रहेगा तो ऐसे केस में क्या होगा, उसको current पास होने का जो है रेसिस्टेंस, लो रेसिस्टेंस नहीं मिलेगा, हाई रेसिस्टेंस मिलेगा, इसीलिए उसको पास होने का टाइम ज़्यादा लगेगा और हो सकता है इसकी वजह से ये मेल्ट हो जाए। इसीलिए मोटा रहने से क्या होता है, इसका मेल्टिंग पॉइंट भी ज़्यादा रहता है, ये कम समय में मेल्ट नहीं होगा अगर हैवी current भी पास हो रहा है तो। तो यहाँ पे आप समझ सकते हैं कि मोटा होने का क्या कारण है। तो आशा करते हैं ये video आपको समझ में आ गया होगा, कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर आपको हो गया होगा कि 3pin plug में एक पिन बड़ा और मोटा क्यों होता है, जबकि दो पिन और जो है लगभग समान होते हैं और छोटा होता है बड़े पिन के तुलना में। तो आशा करते हैं video आपको अच्छा लगा होगा। आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन दबा दीजिए, ताकि जब भी हम कोई नया video लेके आएंगे आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।